नमस्कार दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पे जो काफ देख रहे हो यह 10 मंथ की एज की एक फीमेल काफ है बचडी है क्रोस ब्रीड में है और यह हमारे एक दोस्त है यूट्यूब फैमली से उनका यह काफ है अब उनका सवाल यह है कि इस काफ को क्या टॉनो बूश्ट यह जो दवाय आती है टॉनो बूश्ट एक सप्लेमेंट है फीड सप्लेमेंट वह देना चाहिए या नहीं अब टॉनो बूश्ट पहले तो आता किसके लिए है वह हम जान ले तो दोस्तों यह जो है काफ की ओर और बोडी ग्रोथ जो है वह करता है बड़े पशु को भी दे सकते ह है काफ को भी दे सकते है ही फिसकों भी दे सकते है ठीक है यह ऊवर और बोडी ग्रोथ कर्ता है क्योंकि इसमने विमिंड विटामीन्स मिनरस अलग अलग ऐम्नौ एसेड्स यह नहीं देना चाहिए तो दोस्तों पहले तो यह समझ ले कि यहाँ पर यह जर्च आप देख रह यहां पर आप देख सकते हैं कि 10 महीने की एगर HFO तो उसका वेट जो है वो 590 पाउंड यह वेट यहां पर पाउंड में दिया गया है अगर आप केजी में उसको ट्रांसफर करना चाहते है तो आप Google पे सर्च कर लेंगे तो आपको आसानी से पता चल जाएंगा तो 590 पाउं वेट जो है वो उस काफ का है और यहां पर आप देख रहे हैं कि 10 महीने की आयू में होल्श्टिन फ्रीजियन गाई जो होती है उसका बचड़ा या जो फीमेल काफ होती है उसका वजन 590 पाउंड यान कि 270 केजी हो जाना चाहिए तो 270 केजी अगर वेट उसका हो जाता है त तो ठीक ठाक जो है वो जो एक माना जाता है कि इतना होना चाहिए एक स्टांडर्ड जो माप माना जाता है उसके मुताबिक खरा हुआ है पर वहां पर काफ का वजन इस से 100 केजी कम है ठीक है यहां पर चार्ट में आप देख सकते हैं हरे गाए का यह शैर हो ओल्स्टिन हो जर्सी उसके काउस का किस एज पर कौन सा बोड़ी वेट होना चाहिए यह यहां पर दिखाया हुआ ठीक है दोस्तों तो अब हमारे उस काफ का तो बोड़ी वेट सो किलो कम है पर दोस्तों यह ना भूले कि वो क्रॉस ब्रीड है यहां पर अगर आप इस चार्ट में देख तो उस काफ का तो अगर हम गीर से कंपेर करेंगे तो बोड़ी वेट ज्यादा है 170 केजी है तो यह मैं मानता हूँ कि क्रॉस ब्रीड में अगर हम बात करें तो 170 केजी 10 महीने की आयू में ठीक ठाक बोड़ी वेट मानी जाती है अब दोस्तो ये वीडियो में इसी लिए बनाई थी कि हम क्या करते हैं कि काफ को ग्रोथ कराने के लिए अलग-अलग महंगे महंगे जो है प्रोड़क्ट देते रहते हैं पर जो स्टांडर्ड साइज है उससे आगे बढ़ना थोड़ा सा मुश्किल भी दोस्तो होता है और सबसे महत्वपूर्ण बाद कोई भी काफ हो उसकी ग्रोथ पहले चे महीने में जो होनी चाहिए वो हो जाती है सबसे ज़्यदा ग्रोथ हो जाती है बाद में जो ग्रोथ होती है दोस्तो वो दीरे दीरे जो है देखने को मिलती है तो पहले चे महीने तक खास आपको काफ का त्यान रखना है क्योंकि वहां पे आप उसको मिल्क पिलाते हैं और उसके साथ साथ टाइम पे डी वोर्मिंग करना मिनरल मिक्स्चर देना काफ स्टार्टर देना ये सभी चीज़े आपको सीखनी होगी अगर आपको आज कले प्रोफिटेबल डेरी फार्म बनाना है तो ठीक की जाए वह हम लाते रहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब से रूकर ले धन्यवाद